सब्सक्राइब कीजिए सीविल सॉलुइशन चैनल को और दबाईए बैल आइकन लेटेस्ट सीविल इंजिनेरिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए रभाशकर दोस्तों सीविल सॉलुइशन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है अज हम सीखेंगे कि किस तरह से आप नमबर फ्लोर टाइल्स कैल्कुलेट कर सकते हो किसी भी फ्लोर के लिए स्पोज कि यह आपका एक रूम है इसका फ्लोर का साइज हमारा है 11 feet into 10 feet 11 feet आपका फ्लोर का length है और 10 feet उसका width है इस फ्लोर के लिए हमें नमबर फ्लोर टाइल्स कैल्कुलेट करनी है तो स्पोज कि यह आपका फ्लोर टाइल का size 60 into 60 cm है तो सबसे पहला काम आपको करना क्या है आपने इस रूम का फ्लोर एरिया निकाल लेना है एरिया हमारा क्या होता है length into width तो 11 feet हमारी फ्लोर की length है into 10 feet उसकी width है 11 into 10 is equal to 110 square feet हमारा रूम का फ्लोर एरिया यहां से आ गया अब हमें करना क्या है area of one tile यानि कि एक टाइल का area हमें निकाल लेना है size क्या हमारा टाइल का 60 into 60 cm area हमारा क्या होता है length into width तो 60 into 60 is equal to 3600 cm square हमारा एक टाइल का area यहां से आ गया अब यहां पर देखिए हमारा जो floor area है वो square feet में है लेकिन जो हमारा टाइल का area है वो square cm में है अब हमें करना क्या होगा हमें दोनों का unit same करना होगा या था floor area को cm square में convert कर लीजे या फिर आप area of one tile को square feet में convert कर लीजे बस हमारा main purpose दोनों का unit same करना है फिलाल यहां पर मैं area of one tile जो की cm square में है उसको मैं square feet में convert कर रहा हूँ तो area of one tiling square feet तो आपका 3600 square cm area था उसको मैं multiply कर रहा हूँ 0.001 से 0.001 से क्यों कर रहा हूँ क्योंकि आपका 1 cm square में 0.001 square feet होता है तो 3600 multiply 0.001 is equal to 3.6 square feet हमारा area यहां से आगया one tile का अब हमारे पास दोनों का area same unit में है floor area भी हमारा square feet में है और area of one tile भी square feet में है तो अब हम easily number of tiles calculate कर सकते हैं तो number of tiles required is equal to floor area divided by area of one tile number of tiles निकालने का आपका simple सा formula है आपने जो floor area निकाला है उसको divide कर देना है area of one tile से floor area हमारा कितना आया था 110 square feet तो 110 यहां पे ले लिया divide by area of one tile जो के हमारा कितना था 3.6 square feet तो divide by 3.6 तो 110 divided by 3.6 is equal to 30.5 और से 31 tiles आपकी इस floor को बनाने के लिए लगेंगी तो आज के लिए friends इतना ही अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए अगर आप कोई वीडियो पसंद आप उसे like कीजिए अगर आपकी कोई question क्योरी है तो comment box में जाके comment कीजिए और हाँ बेल आइकन को भी दबा लीजिए क्योंकि इससे मैं जो भी नहीं वीडियो अपलोड करूँगा उसका notification आपको मिल जाएगा Thank you